हेलो एवरीवन, सो आज हम लोग डिस्कस करेंगे सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो सल्फ्यूरिक अम्ल हमको बनाना सीखना है। क्या बनाना सीखना है? Sulphuric acid. तो sulphuric acid किससे बना होगा? जाहिर सी बात है सल्फर से बना होगा। सल्फर से बना है तो हम उसको बोलेंगे sulphuric acid. यदि फास्फोरस से बना है तो हम उसको क्या बोलेंगे? फास्फोरिक एसिड, जो कि बहुत ही ज्यादा सिंपल है। ओके, सल्फर को वैसे तो गंधक भी बोला जाता है। सल्फर को क्या बोला जाता है? गंधक भी बोला जाता है। जैसे बहुत सारे वेजिटेबल्स वगैरह हैं, जैसे गोभी वगैरह हो गए, है ना, और जैसे प्याज हो गया, लहसुन हो गया, सरसों हो गया, और बहुत सारे वेजिटेबल्स है जिसमें सल्फर पाया जाता है। तो ये तो सिंपल है, इसके बारे में हमको डिस्कस नहीं करना है, बस हमको ये देखना है कि सल्फ्यूरिक अम्ल बनाया कैसे जाता है। ओके, तो इतना समझ में आ गया सल्फ्यूरिक अम्ल किससे बना है? सल्फर से बना है। सल्फर को ही क्या बोला जाता है? गंधक बोला जाता है। तो इसी सल्फर से हम sulphuric acid कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो जो विधि का नाम है उस विधि को हम लोग बोलते हैं contact process. क्या बोलते हैं? Contact process. Contact process मतलब संपर्क विधि। तो पहले तो हम इसका मतलब समझ लेते हैं कि ये संपर्क विधि, ये संपर्क का मतलब क्या होता है? कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट एक क्या होता है? एक कक्ष होता है जिसको हम बोलते हैं संपर्क कक्ष। क्या बोला जाता है? संपर्क कक्ष। तो जो भी रिएक्शंस होते हैं इन्हीं कक्ष के अंदर में होता है। कहां होता है? इन्हीं संपर्क कक्ष के अंदर में होता है। एक चेंबर है, एक कक्ष है, और इसके अंदर में रहता है उत्प्रेरक। क्या रहता है? उत्प्रेरक। और यही रिएक्शन होता है और कुछ गैसें बनती है। कौन सा गैस बनता है अभी आप लोगों को रिएक्शन में पता चल जाएगा। पहले आप इतना समझो कि सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की जो विधि है उसका नाम है संपर्क विधि। तो इस संपर्क का मतलब क्या होता है? तो संपर्क एक चैम्बर होता है, एक संपर्क कक्ष, एक संपर्क चैम्बर जिसको हम बोलते हैं, जिसके अंदर में उत्प्रेरक रहता है और वहीं अभिक्रिया होती है। और कौन सी अभिक्रिया होती है अभी आप लोगों को डिटेल से पता चल जाएगा। बस अब इतना समझ में आ गया। संपर्क क्या है? बेसिकली एक कक्ष है और कुछ नहीं है, चैम्बर है जिसके अंदर में अभिक्रिया होती है। That's it. समझ में आ गया? ओके, तो चलिए अब हमको देखना है कि सल्फर से सल्फ्यूरिक अम्ल बनाते कैसे हैं। पहले हम इसका सिद्धांत समझ लेते हैं, थ्योरी समझ लेते हैं, ठीक है। तो हमको बनाना किससे? सल्फर से बनाना है।
तो पहले तो हम सल्फर से कुछ गैस बनाएंगे। सल्फर को पहले हम जलाएंगे ऑक्सीजन की उपस्थिति में। ऑक्सीजन की उपस्थिति में यदि हम सल्फर को जलाते हैं तो क्या बनता है? सल्फर डाइऑक्साइड बनता है। क्या बनता है? सल्फर डाइऑक्साइड बनता है। अब इस सल्फर डाइऑक्साइड को अब जितना चाहो शुद्ध करो, पूरे अंतिम सांस तक, जितना ज्यादा हो सके, पहले तो उसे एकदम शुद्ध करो। उसमें ना तो किसी प्रकार का धूल कण होना चाहिए, ना तो किसी प्रकार का अदर पार्टिकल्स होना चाहिए, कुछ नहीं, पूरा एकदम प्योर कर लो, पूरा शुष्क कर लो और पूरा एकदम प्योर कर लो, शुष्क और शुद्ध कर लो पूरी तरह से। उसके बाद में हम इस सल्फर डाइऑक्साइड को हम भेजेंगे कहाँ? संपर्क कक्ष में। अभी जैसे हमने डिस्कस किया, संपर्क एक कक्ष है जिसके अंदर अभिक्रिया होती है, तो अभी आप लोगों को पता चलेगा कि अब उसके अंदर में एक्चुअल में कौन सा अभिक्रिया होता है। समझ में आ गया? तो इसी सल्फर डाइऑक्साइड को हम भेजेंगे संपर्क कक्ष में, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड और वायु का मिश्रण दोनों इस कक्ष के अंदर में जाते हैं, ठीक है। वायु, ये वायु कहां से आया? अरे वायु है, वायु कहां नहीं है, वायु सब जगह है। समझ में आ रहा है? उस कक्ष के अंदर भी वायु है, बाहर भी वायु है, सब तरफ वायु है। मतलब वहां केवल सल्फर डाइऑक्साइड गैस ही नहीं है, वहां वायु भी है, ठीक है। तो ये दोनों ऑक्सीजन के मिश्रण कहाँ जाते हैं? संपर्क कक्ष में जाते हैं। और संपर्क कक्ष में क्या भरा होता है? वेनेडियम पेंटाऑक्साइड, यही उत्प्रेरक होता है। क्या होता है? वेनेडियम पेंटाऑक्साइड। और इसका जो टेम्परेचर होता है 450 डिग्री सेल्सियस होता है। और यहां से जब अभिक्रिया होता है, जब सल्फर डाइऑक्साइड का ऑक्सीकरण होता है तो बनता है सल्फर ट्राइऑक्साइड। और क्या होता है? 45,000 कैलोरी उष्मा क्या हो जाता है? रिलीज हो जाता है। मतलब ये जो रिएक्शन है, ये कौन सा रिएक्शन है? ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, मतलब ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, क्योंकि अभिक्रिया के दौरान क्या हो रहा है? ऊष्मा रिलीज हो रहा है। समझ में आ गया? ओके। अच्छा, बैलेंस बोल रहे हो, चलिए देखते हैं। यहां दो कर दो, अच्छा यहां दो कर दो, सल्फर दो हो गया, सल्फर दो, ऑक्सीजन दो, दो ने चार और दो छह, और यहां कितना हो गया? तीन दो ने छह। समझ में आ गया? ओके। अब सल्फर ट्राइऑक्साइड बन गया, ये कौन से कक्ष में बना है? ये कॉन्टैक्ट चैम्बर, जो हमारा संपर्क कक्ष है, उसी के अंदर अभिक्रिया हुआ है। अभी तक सल्फ्यूरिक अम्ल बना क्या? नहीं बना। अब क्या करेंगे? सल्फर ट्राइऑक्साइड को हम क्या कराएंगे? अवशोषित कराएंगे। किसमें? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में। किसमें अवशोषित कराएंगे? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में हम अवशोषित कराएंगे। देखिए, हम सल्फ्यूरिक अम्ल बना रहे हैं और सल्फ्यूरिक अम्ल से ही जो गैस बना है उसको हम अवशोषित करा रहे हैं, ठीक है ना। रीजन आप लोगों को अभी पता चल जाएगा। पहले देखिए, जब हम सल्फर ट्राइऑक्साइड को जब हम sulphuric acid में, सांद्र sulphuric acid में अवशोषित कराएंगे तो क्या बनता है? H2 का H2 एस कितना है, सल्फर कितना है, दो है, तो एस टू, ऑक्सीजन कितना है, सात है, तो ये हो गया O seven. H two S two O seven. इसको हम क्या बोलते हैं पता है? इसको हम बोलते हैं ओलियम। इसको हम क्या बोलते हैं? ओलियम। और इसी को बोलते हैं सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल, फ्यूमिंग sulphuric acid. क्या बोलते हैं? फ्यूमिंग sulphuric acid. क्या बोला जाता है? Fuming sulphuric acid. समझ में आ गया? यदि नीचे में नहीं दिख रहा होगा तो मैं ऊपर में लिख दे रहा हूं। इसको हम क्या बोलते हैं? Fuming sulphuric acid. यहां तक पता चल रहा है? H two S two O seven यहां लिखा हुआ है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है फ्यूमिंग sulphuric acid. ठीक है, मैं यहां लिख दे रहा हूं, आप लोग उसके नीचे में लिखना फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक sulphuric acid. अच्छा, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल। क्या बोलते हैं? सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल। अच्छा, सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल क्यों बोलते हैं इसको बताइए। सधुम मतलब इसमें धुआं, इसमें इससे धुआं निकलता है। किससे? इस ओलियम से क्या निकलता है? धुआं निकलता है। और वो धुआं किसके वजह से होता है? तो इसी के वजह से होता है, सल्फर ट्राइऑक्साइड के वजह से। क्योंकि सल्फ्यूरिक अम्ल और सल्फर ट्राइऑक्साइड जब दोनों मिला तो क्या बना? ओलियम बना। तो इसी ओलियम को हम क्या बोलते हैं? सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल बोलते हैं। ठीक है ना? तो जहां ओलियम बनता है तो वहां बहुत ज्यादा धुआं भी उत्पन्न होता है। तो वो धुआं किसके वजह से होता है? Because of sulphur trioxide. तो इससे धुआं निकलता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल। धूम मतलब धुआं, वहां धुआं रहता है। समझ में आ गया? इसी को इंग्लिश में बोलते हैं फ्यूमिंग sulphuric acid, और इसी का नाम क्या है? ओलियम है। इसका एक और नाम है, इसको हम बोलते हैं सांद्र गंधकाम्ल। सांद्र गंधकाम्ल। गंधकाम्ल मतलब गंधक अम्ल, चूंकि ये गंधक से बना हुआ है। क्या से बना हुआ है? गंधक से बना हुआ है। कौन गंधक से बना हुआ है? ये ओलियम। ओलियम किससे बना हुआ है? गंधक से बना हुआ है, सल्फर से। तो इसलिए हम इसको बोलते हैं गंधक अम्ल। गंधक अम्ल मतलब गंधक से बना हुआ जो अम्ल है हम उसको क्या बोलेंगे? गंधक अम्ल बोलेंगे। It's very simple. समझ में आ गया? बस इतना ही रिएक्शन है। तो यहाँ ओलियम बन गया, तो जो ओलियम बना होगा ये ज्यादा सांद्र वाला होगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि पहले से हमने सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल लिया, तो जो ओलियम बना है वो भी तो ज्यादा सांद्र होगा।
तो हमको यदि इसको उचित सांद्रता का बनाना है, उतने सांद्रता का बनाना है जितना सांद्रता का हमको जरूरत है, तो हम क्या करेंगे, अब इसके बाद में हमको जितने सांद्रता का चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी मिला देंगे। समझ में आ गया? तो उचित सांद्रता का, जितना सांद्रता का हमको उपयोग करना है उतने सांद्रता वाला sulphuric acid बन जाएगा। तो अब H two S two O seven में अब पानी मिला, चलिए मैं इसको थोड़ा सा मिटा दे रहा हूँ क्योंकि नीचे तरफ लिखूंगा तो पता नहीं चलेगा, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा मिटा दे रहा हूं और मैं यहाँ लिख दे रहा हूं उस रिएक्शन को। समझ में आ गया? यहाँ पता चल जाएगा। Okay, H two S two O seven, अब इसमें क्या करोगे, एच टू ओ पानी मिलाओ। अब उसके बाद में यहाँ क्या बनेगा, H two S O four बनेगा। क्लियर है? ये हो गया हमारा sulphuric acid बन गया, जो कि बहुत ही ज्यादा सिंपल है। ठीक है, हम यहाँ लिख देते हैं sulphuric acid, sulphuric acid. अच्छा, बैलेंस कर लो, यहाँ दो और दो चार हाइड्रोजन है, यहाँ आप दो कर दो, हाइड्रोजन चार हो गया। सल्फर यहाँ दो है, यहाँ भी सल्फर दो है, ऑक्सीजन यहाँ सात और एक आठ है, यहाँ चार दूने आठ है। ये हो गया हमारा sulphuric acid बन गया। देखिए सिद्धांत बहुत ही आसान है, सिद्धांत बहुत ही सरल है। यदि आप इसका थ्योरी समझ गए, थ्योरी समझ गए तो प्रयोग विधि में कुछ नहीं रखा है, बस डायग्राम देखोगे उसको बस लिखना है, बड़ा ही सिंपल है। समझ में आ गए? हमने क्या किया, हमने सल्फर को जलाया ऑक्सीजन की उपस्थिति में, सल्फर डाइऑक्साइड गैस बना। अब सल्फर डाइऑक्साइड गैस को हमने पूरी तरीके से, पूरी तरह से हमने उसको पहले शुद्ध किया, पूरा हमने शुद्ध कर लिया। शुद्ध करने के बाद में हमने इसको कहाँ भेजा, संपर्क कक्ष में भेजा, जिस कक्ष की हमने स्टार्टिंग में बात किया था, संपर्क कक्ष में भेजा। वहां उत्प्रेरक वेनेडियम पेंटाऑक्साइड 450 डिग्री सेल्सियस पे वहां रखा होता है, तो वहां सल्फर डाइऑक्साइड का क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस बनता है। इस अभिक्रिया के दौरान उष्मा रिलीज होती है, पैंतालीस हजार कैलोरी उष्मा निकलती है। अब सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस को हम सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल द्वारा अवशोषित कराते हैं, तो वहां हमको ओलियम प्राप्त होता है। ओलियम को हम सांद्र गंधक अम्ल भी बोलते हैं। गंधक अम्ल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये गंधक से बना होता है। ओलियम से धुआं भी निकलता है और जो धुआं निकलता है वो सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस होता है। मतलब इसी के वजह से, मतलब इसी के वजह से क्या, यही उसमें आ, मतलब धुआं निकलता है, सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस ही उसमें निकलता है। इसलिए हम ओलियम को क्या बोलते हैं, सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सधुम सल्फ्यूरिक अम्ल, क्योंकि उसमें धुआं निकलता है। इसी को हम इंग्लिश में बोलते हैं फ्यूमिंग sulphuric acid. अब जो ओलियम बन गया, ये तो ओलियम बना हुआ है, हमको क्या बनाना है, sulphuric acid बनाना है। ठीक है, तो जो ओलियम बना है ज्यादा सांद्रा वाला है, तो हमको जितना सांद्रता का हमको sulphuric acid चाहिए उस हिसाब से हम ओलियम में पानी डालेंगे, H2O डालेंगे, और उचित सांद्रता वाला, मतलब हमको जितना सांद्रता का चाहिए, जितना सांद्रता का चाहिए उतने सांद्रता का हम sulphuric acid यहां बना लेंगे। तो ये हो गया हमारा sulphuric acid बन गया। अब चलिए इसमें हम थोड़ा सा ताप, दाब और सांद्रता का डिस्कस कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू ली शातेलिए। मतलब ली शातेलिए ने जो ताप, दाब, सांद्रता को बताया था, कौन से अभिक्रिया में ताप, दाब, सांद्रता ज्यादा चाहिए कि इसमें कम चाहिए तो हमको ज्यादा प्रोडक्ट प्राप्त होगा, उस हिसाब से हम इस पॉइंट को थोड़ा सा और टच करते हैं, ताप, दाब, सांद्रता के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। चलिए इसको नोट कीजिए। Okay, SO2 plus O2, फिर उसके बाद में टू एस ओ थ्री बना, फिर यहाँ पैंतालीस हजार कैलोरी उष्मा रिलीज हुआ। मैं इस रिएक्शन की बात कर रहा हूँ। यहाँ ये जो है उत्क्रमणीय अभिक्रिया था वेनेडियम पेंटाऑक्साइड, और यहाँ 450 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर था। ठीक है, अभिक्रिया उत्क्रमणीय है, अभिक्रिया क्या है, उत्क्रमणीय है, ठीक, वो तो है, उसको साइड में रखो क्योंकि अभी उसका काम नहीं है। पहले हम देख लेते हैं सांद्रता। भाई सांद्रता, अच्छा मेरे को एक बात बताओ, यहाँ स्टार्टिंग में भी रिएक्शन था, तो जो हमने अभिकारक लिया हुआ है अभिक्रिया में, सल्फर लिया, ऑक्सीजन की उपस्थिति में उसको गर्म किया, सल्फर डाइऑक्साइड गैस बना, ठीक है, वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, मतलब अभिकारक यहीं से शुरू हो रहा है, यहाँ से सल्फर डाइऑक्साइड गैस बना, फिर सल्फर डाई से फिर सल्फर ट्राई बना। तो यहाँ जो है अभिकारक है, इसकी यदि हम सांद्रता को ज्यादा करें तो जो हमको प्रोडक्ट मिलेगा वो भी ज्यादा मिलेगा, जाहिर सी बात है। तो इस अभिक्रिया के लिए हमको क्या चाहिए, ज्यादा सांद्रता चाहिए। अभिकारक की सांद्रता मतलब उच्च सांद्रता, आप यहाँ शॉर्ट में लिख सकते हैं उच्च सांद्रता। यदि हम अभिकारक की सांद्रता बढ़ाएंगे तो हमको प्रोडक्ट भी ज्यादा मिलेगा, ठीक है। यदि सांद्रता कम करेंगे तो अभिक्रिया पीछे होगा, तो हमको प्रोडक्ट कम मिलेगा। तो इस अभिक्रिया के लिए हमको ज्यादा सांद्रता चाहिए अकॉर्डिंग टू ली शातेलिए। मैं जो ली शातेलिए का नियम बोल रहा हूं इसका वीडियो एक बार जरूर देखो, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हर रिएक्शन में कहीं ना कहीं वो यूज हो ही रहा है। समझ में आ गया? तो ये हो गया सांद्रता। अच्छा चलिए ताप के बारे में बात कर लेते हैं। सांद्रता में कोई दिक्कत नहीं, जितना ज्यादा अभिकारक का सांद्रता होगा उतना ज्यादा प्रोडक्ट मिलेगा, दैट्स इट. ओके, ताप, अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है, यहां से पता चल रहा है, एक्सोथर्मिक है। अभिक्रिया यदि ऊष्माक्षेपी है तो आप मेरे को बताओ ली शातेलिए के अनुसार हमको ज्यादा ताप चाहिए कि कम ताप चाहिए? हमको कम ताप चाहिए, निम्न ताप चाहिए, क्योंकि यदि हम ताप को बढ़ाएंगे तो अभिक्रिया पीछे की तरफ होने लगेगा, पश्च दिशा में, और हमको प्रोडक्ट कम मिलेगा। समझ में आ गए? यदि हम ताप को बढ़ाएंगे तो। लेकिन यदि अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है, अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है ना, इसलिए हमको ताप को कम रखना पड़ेगा, मिनिमम रखना पड़ेगा, तभी अभिक्रिया आगे की तरफ जाएगा और हमको ज्यादा प्रोडक्ट मिलेगा। समझ में आ गया? तो इस अभिक्रिया के लिए हमको क्या चाहिए? निम्न ताप चाहिए। क्यों? क्योंकि अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है। क्लियर? ओके। तो इस अभिक्रिया के लिए जो अनुकूल ताप है वो कितना है? 450 डिग्री सेल्सियस है। यदि टेम्परेचर को आप इससे ज्यादा करोगे तो सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस विच्छेदित हो जाएगा। यदि टेम्परेचर को इससे कम करोगे तो हमको सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस कम मिलेगा। तो इसलिए इस अभिक्रिया के लिए जो अनुकूल ताप है 450 डिग्री सेल्सियस ठीक है। इससे रिएक्शन इजिली और अच्छे तरीके से हो जाता है, है ना। क्योंकि ऊष्माक्षेपी है इसलिए हम टेम्परेचर को ज्यादा नहीं बढ़ा सकते। अभी मैंने बताया ज्यादा बढ़ाएंगे तो ये विच्छेदित हो जाएगा, कम करेंगे तो ये हमको कम मिलेगा। तो इसके लिए अनुकूल टेम्परेचर 450 डिग्री सेल्सियस है। मतलब ताप में आप क्या लिखोगे? निम्न ताप की आवश्यकता है क्योंकि अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है। अकॉर्डिंग टू ली शातेलिए ऊष्माक्षेपी के लिए हमको कम ताप की आवश्यकता होती है और हमको ज्यादा प्रोडक्ट मिलता है। समझ में आ गया? अब उसके बाद में ताप दाब हो गया, सॉरी सांद्रता और ताप हो गया। अब उसके बाद में दाब के बारे में बात करते हैं। दाब, अच्छा इस अभिक्रिया के लिए हमको दाब कैसे चाहिए, कैसा दाब चाहिए बताओ। अच्छा दाब बढ़ाने से अभिक्रिया किधर जाता है? ली शातेलिए के अनुसार जिधर अणुओं की संख्या कम होती है। अणुओं की संख्या देखो रिएक्शन में किधर कम है, इधर कम है, इधर दो अणु है, इधर देखोगे तो एक और एक दो। अच्छा बैलेंस नहीं हुआ था, चलो यहाँ बैलेंस कर देते हैं, ये हो गया दो। तो यहाँ देखो दो और यहाँ एक तीन, तीन अणु हो गया, इधर तीन अणु है और इधर दो अणु है। दाब बढ़ाओगे तो रिएक्शन किधर होगा, आगे की तरफ होगा। मतलब इसके लिए हमको उच्च दाब की आवश्यकता है। मैं यहाँ लिख दे रहा हूं, यहाँ दाब हमको कैसा चाहिए, उच्च दाब चाहिए, क्योंकि दाब बढ़ाने से अभिक्रिया उधर जाती है जिधर अणु की संख्या कम है। तो इस अभिक्रिया में अणु की संख्या इधर कम है तो अभिक्रिया इधर जाएगा, हमको ज्यादा प्रोडक्ट मिलेगा। समझ में आ गया? एक और चीज देख लेते हैं, उत्प्रेरक। उत्प्रेरक के लिए हमने यूज किया है वेनेडियम पेंटाऑक्साइड। इस अभिक्रिया के लिए परफेक्ट उत्प्रेरक है, क्योंकि एक तो सस्ता भी है और सस्ता होने के साथ साथ जल्दी से निष्क्रिय नहीं होता, जल्दी से थकता नहीं है, मतलब एक्टिव वाला उत्प्रेरक है। तो इसलिए हम वेनेडियम पेंटाऑक्साइड का उपयोग करते हैं। इसके अलावा जैसे जो प्लेटिनम युक्त एस्बेस्टास होता है, प्लेटिनम एस्बेस्टास, उसका भी हम यूज कर सकते हैं, लेकिन हम उसका यूज नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि वो तो कॉस्टली भी है, प्लेटिनम युक्त एस्बेस्टास कॉस्टली भी है, और कॉस्टली होने के साथ साथ तो जल्दी से निष्क्रिय भी हो जाता है। एक तो महंगा है और जल्दी से निष्क्रिय हो जाता है, इसलिए हम उसका उपयोग नहीं करते। उसके जगह में हम किसका उपयोग करते हैं? वेनेडियम पेंटाऑक्साइड, जो कि बहुत ज्यादा एक्टिव है और एक्टिव होने के साथ साथ चीप है, बहुत ज्यादा सस्ता है, इसलिए हम वेनेडियम पेंटाऑक्साइड का उपयोग करते हैं।
ठीक है, समझ में आ गया? ओके, अब देखिए ये हो गया हमारा ताप, दाब और सांद्रता। चलिए एक बार शॉर्ट में हम इसको देखते हैं। इस अभिक्रिया के लिए हमको सांद्रता कैसा चाहिए? अभिकारक की जो सांद्रता है वो ज्यादा हो। यदि अभिकारक की सांद्रता जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा हमको प्रोडक्ट मिलेगा, मतलब हमको उच्च सांद्रता की आवश्यकता है। समझ में आ गया? ताप कैसा होना चाहिए? ताप निम्न ताप होना चाहिए, क्योंकि अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है और इस अभिक्रिया के लिए जो अनुकूल ताप है 450 डिग्री सेल्सियस है। यदि इससे ज्यादा टेम्परेचर हुआ तो सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस विच्छेदित हो जाएगा, यदि इससे कम टेम्परेचर हुआ तो हमको प्रोडक्ट कम मात्रा में मिलेगा। तो इसके लिए अनुकूल टेम्परेचर 450 डिग्री सेल्सियस। दाब कैसा चाहिए? दाब हमको उच्च दाब चाहिए, क्योंकि ली शातेलिए ने क्या बोला था, दाब बढ़ाने से अभिक्रिया उधर जाता है जिधर अणु की संख्या कम है, तो इधर अणु की संख्या 2 है, इधर अणु की संख्या 3 है, तो रिएक्शन आगे की तरफ जाएगा, मतलब इसके लिए हमको उच्च दाब की आवश्यकता है। समझ में आ गया? उत्प्रेरक कैसे चाहिए? उत्प्रेरक हमको एक सक्रिय उत्प्रेरक चाहिए, एक्टिव और सस्ता। सस्ता तो है ही वेनेडियम पेंटाऑक्साइड, सस्ता होने के साथ साथ क्या है, ज्यादा सक्रिय है, जल्दी से निष्क्रिय नहीं होता। इसके अलावा यदि other, uh, catalyst like, uh, platinum asbestos लोगे तो महंगा भी होता है और महंगा होने के साथ साथ जल्दी से निष्क्रिय भी हो जाता है, इसलिए उसके जगह में हम वेनेडियम पेंटाऑक्साइड का उपयोग करते हैं। ये सिंपल सा हो गया, समझ में आ गया। अब चलिए अब हम इसको समझते हैं डायग्राम के माध्यम से कि सल्फर को कैसे जलाया जाता है, कैसे सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनता है, सल्फर डाइऑक्साइड गैस को कैसे शुद्ध करते हैं और शुद्ध करने के बाद में कैसे सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस बनता है और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस से फिर कैसे ओलियम बनाते हैं और फिर ओलियम से उचित सांद्रता का सल्फ्यूरिक अम्ल कैसे बनाते हैं, उसको हम समझते हैं डायग्राम के माध्यम से। समझ में आ गया? चलिए देखते हैं अब इसका डायग्राम। इसका जो डायग्राम है बहुत ही ज्यादा इजी है। देखिए मैं यहाँ से बना रहा हूं, आप लोग बनाइए, ठीक है। यहाँ हम पहला तो ले लेते हैं सल्फर बर्नर, नाम को बाद में लिखेंगे, पहले मैं बना दे रहा हूं। यहाँ से सल्फर बर्नर, और सल्फर बर्नर से यहाँ मैं एक कक्ष बना दे रहा हूं। यहाँ मैंने एक लाइक कक्ष ही ये समझो, ठीक है, थोड़ा सा छोटा है बट एक कक्ष ही है एक प्रकार का, ठीक। फिर यहाँ से हम एक पाइप निकाल रहे हैं लाइक, जिसको हम कूलिंग पाइप बोलते हैं, मतलब ठंडा करता है, ठीक है। फिर यहाँ से मैं एक कक्ष बना दे रहा हूं, ये हो गया, ठीक है, ये हो गया। आप नीचे का जो बेस है वो थोड़ा सा इक्वल रखना, इक्वल नहीं रखोगे तो फिर वो रखा हुआ कैसे रहेगा, इसलिए थोड़ा सा इक्वल रखना ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे। इसको हम एक और कक्षा से जोड़ देंगे। यहाँ पहले मैं कक्षा को बना दे रहा हूँ, ठीक है। फिर यहाँ से आप डायरेक्टली आप पाइप निकाल के आप इसमें जोड़ देना, ये हो गया हमारा, ठीक है। एक कक्ष हो गया। यहाँ भी सेम इसी प्रकार से एक कक्ष और बनाना, जगह कम तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ से आप एक पाइप निकालो, फिर से आप इसको जोड़ दो एक कक्ष से, ए हो गया। इसको भी हमने एक कक्ष से जोड़ दिया, ओके। लगता है थोड़ा और छोटा बनाना चाहिए था, बट कोई दिक्कत नहीं, देखिए थोड़ा समझते रहिए, बहुत ज़्यादा आसान है। अब उसके बाद में यहाँ से हम फिर से वही काम करते हैं। यहाँ से हम ये हमने निकाल लिया, इस प्रकार से एक बॉक्स टाइप का रहता है ये, ये हो गया, ठीक है। और यहाँ इस टाइप का एक बॉक्स कक्ष जैसा, छोटा सा कक्ष है बट है कक्ष ही। ये सब क्या है अभी समझाऊंगा, अभी देखने से थोड़ा तुम लोग को अजीब लग रहा होगा, बट it's very easy, उतना ज़्यादा कोई डिफिकल्टी भी नहीं है इसमें, थोड़ा समझिएगा ध्यान से। ये हो गया, मैंने इसका संपर्क इस कक्ष से बड़ी आसानी से मैंने कर दिया, ठीक है। ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। अब उसके बाद में फिर इसका संपर्क एक कक्ष और से हम कर देते हैं। ये सबसे लास्ट है ना, अभी जो मैं बना रहा हूं ये सबसे लास्ट कक्षा है, तो थोड़ा सा जगह बचा हुआ है जो कि बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। ये हो गया, हमने एक कक्ष यहाँ बना दिया, ठीक है। और यहाँ से फिर आप ऐसे करके निकाल सकते हो नली। क्लियर ना? देखिए बस कितना चीज आपको बनाए, ध्यान दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, नौ लाइक कक्ष आपको ऐसे बनाना है। समझ में आ गया? अब उसके बाद में चलिए देखते हैं कौन क्या क्या है, ठीक है ना। पहले तो डायग्राम को मैं पहले पूरा बना ले रहा हूं, अभी डायग्राम ही इसमें अधूरा है। इसमें जो भरा रहता है क्वार्टज, शुष्क कारक, शुष्क कारक है ये, शुष्क कारक पानी को सोखता है ना, हम्म, शुष्क कारक, समझ में आ गया। अब देखिए, अब फिर उसके बाद में यहाँ निकालने के लिए जगह, तब तो ऊपर से कुछ गिराओगे तो यहाँ से निकलेगा, ठीक है। तो निकालने के लिए जगह भी चाहिए खाली करने के लिए, नहीं तो फिर पूरा कक्ष में ही भरा रहेगा वो। सभी में क्वार्टर्स के टुकड़े फिल कर दो, यहाँ क्वार्टर्स के टुकड़े यहाँ भी हो जाएगा, यहाँ भी हो जाएगा, ठीक है। लाइक यहाँ भी वैसे बना दो, ये हो गया, ठीक। यहाँ क्वार्टर्स के टुकड़े अब डायरेक्टली भरा होता है लास्ट में। चित्र बनाना आना चाहिए अब सभी लोगों को, वो भी अच्छे से, ठीक। ये हो गया हमारा। अब उसके बाद में, अब उसके बाद में क्या होता है देखते हैं। कुछ नहीं होगा, क्या होगा, बस आगे जो भी इसका प्रोसीजर है, ये पानी गिरने के लिए यहाँ से पानी गिरेगा ना, यहाँ भी कुछ कुछ रहता है। यहाँ क्या रहता है, यहाँ रहता है फेरिक हाइड्रोक्साइड। चलिए हमारा तो डायग्राम तैयार हो गया, अब इसको थोड़ा सा हम समझते हैं, ठीक है। चलिए आपने डायग्राम बना लिया, चलिए अब इसमें थोड़ा सा हम इसको समझते हैं, क्लियर ना। ये जो है पहला वाला, ये सल्फर बर्नर है। क्या है हमारा, सल्फर बर्नर है। सल्फर बर्नर मतलब सल्फर को यहीं जलाया जाता है। यहाँ क्या किया जाता है, सल्फर को जलाया जाता है और गैस बनाया जाता है। तो एक सल्फर बर्नर है, यहाँ सल्फर को जलाया जाएगा और गैस बनाया जाएगा। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको एक रिएक्शन बताया था, सल्फर को ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब हम जलाते हैं तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनता है, ये मैंने आपको बताया था। तो इसी यहाँ से क्या बना, सल्फर डाइऑक्साइड गैस बना। फिर हमने उसको इस कक्ष में भेजा, उस गैस को, सल्फर डाइऑक्साइड गैस को। इस गैस को हम बोलते हैं धूल कक्ष, धूल कक्ष बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ क्या किया जाता है, यहाँ जल वाष्प का फुहारा लगाया जाता है। जल वाष्प का फुहारा, यहाँ से गैस गया, सल्फर डाइऑक्साइड गैस, ऊपर से आपने जल वाष्प का फुहारा लगाया तो जितने भी जो धूल के कण है वो नीचे बैठ गए। जैसे प्रेशर से बाइक को धोते हो ना, जैसे प्रेशर से क्या करते हो, बाइक को धोते हो, सेम उसी प्रकार से हम यहाँ जब यहाँ गैस गुजारते हैं और ऊपर से जल वाष्प का फुहारा लगाते हैं तो जो धूल के कण है वो जल से भीग के नीचे बैठ जाते हैं, नीचे गिर गए, ठीक है। अब सल्फर डाइऑक्साइड गैस में अब धूल का जो कण है वो हट गया, ठीक, बचा खोचा होगा आगे साफ हो जाएगा, टेंशन मत लो। अब यहाँ से वो हट गया, क्लियर है। तो ये कौन सा कक्ष है, धूल कक्ष है, इसमें धूल का कण साफ हो गया। अब ये जो सांप जैसा देख रहे हो, इसको हम बोलते हैं शीतलक पाइप। इसको हम क्या बोलते हैं, शीतलक पाइप। मैं यहाँ ऊपर लिख दे रहा हूं शीतलक पाइप। अब ये शीतलक पाइप क्या करता है, शीतलक पाइप जाहिर सी बात है उस गैस को ठंडा करेगा, क्योंकि सल्फर को जला करके हमने सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनाया है, तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस क्या होगा, गर्म होगा। तो गर्म होगा तो हम उसको क्या करेंगे, इस पाइप से गुजारेंगे तो ठंडा हो जाएगा। कौन, कौन ठंडा हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड गैस। कम से कम 100 डिग्री सेल्सियस तो जो उसका टेम्परेचर है वो कम हो जाता है। ओके, समझ में आ गया जी। चलिए ठीक, तो हमने ठंडा कर लिया। ठंडा करने के बाद में हम इसको भेजेंगे धोवन कक्ष।
कौन सा कक्ष में भेजेंगे? धोवन कक्ष। मैं यहां नीचे में लिख दे रहा हूं धोवन कक्ष। धोवन कक्ष में भेजेंगे। अब धोवन कक्ष में धोएगा, जैसे धूल का कण हमने धूल कक्ष में साफ किया, यदि बचा हुआ जो धूल का कण है वो धोवन कक्ष से साफ हो जाएगा, क्योंकि धोवन कक्ष से ऊपर से हम क्या गिरा रहे हैं, एच टू ओ, तो जो बचा हुआ धूल का कण है वो नीचे बैठ जाएगा, अशुद्धि इसमें साफ हो जाएगा। इधर से वो गैस जा रहा है और इधर से हम जल गिरा रहे हैं, दोनों उसके संपर्क में आएगा, धूल का कण भीग के नीचे आएगा और फिर गैस यहां से होते हुए फिर कहाँ जाएगा, इस कक्ष में जाएगा। अब ये कक्ष क्या है? ये कक्ष है हमारा शुष्क कक्ष। क्या कक्ष है? शुष्क कक्ष है। अब इस शुष्क कक्ष में ऊपर से क्या गिरा रहे हैं? ऊपर से हम गिराएंगे कंसंट्रेशन H two S O four. क्या गिराएंगे? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल। अच्छा, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल क्यों गिरा रहे हैं? क्योंकि जल शोषक है, जल को सोख लेता है, ठीक है ना, क्या कर देता है, ड्राइंग एजेंट है, है ना। तो यहां से जब आपने पानी से धोया और जल वाष्प का फुहारा लगाया तो जाहिर सी बात है उस गैस में कुछ नमीपन होगा, तो नमीपन को ये क्या करेगा, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल उसको सोख लेगा, मतलब उसको शुष्क बना देगा, इसलिए इस कक्ष का नाम शुष्क कक्ष है। फिर उसके बाद इस गैस को हम कहां भेजेंगे? आर्सेनिक शोधक। इस कक्ष का नाम क्या है? आर्सेनिक शोधक। देखना थोड़ा राइटिंग को, है ना, आर्सेनिक शोधक। अब यहां क्या भरा हुआ है? यहां भरा हुआ है फेरिक हाइड्रोक्साइड। क्या भरा हुआ है? Ferric hydroxide. अच्छा, आर्सेनिक शोधक क्या काम करता है? ये आर्सेनिक के अशुद्धि को दूर करता है। यदि धूल के कण के साथ साथ यदि सल्फर डाइऑक्साइड गैस पे आर्सेनिक की अशुद्धि है, आर्सेनिक ऑक्साइड यदि इसकी अशुद्धि है, क्योंकि धूल के कण में वो सभी हमारे इन्वायरमेंट में रहते हैं, तो यदि धूल के कण के अलावा यदि उसमें आर्सेनिक की अशुद्धि है तो फेरिक हाइड्रोक्साइड उसको क्या कर लेता है, अपने में अवशोषित कर लेता है, मतलब उसको हटा देता है। किसको? आर्सेनिक को। यदि आर्सेनिक बहुत भयंकर, ये क्या है, खतरनाक वाला चीज है, ये उत्प्रेरक को निष्क्रिय कर देता है, इसलिए गैस में आर्सेनिक नहीं छोड़ना चाहिए। यदि आर्सेनिक हुआ तो उत्प्रेरक को निष्क्रिय करेगा, रिएक्शन भी हमारा स्लो डाउन हो जाएगा। समझ में आ गया? तो आर्सेनिक की अशुद्धि कहां दूर होती है? इस कक्ष में दूर होती है। यदि गैस में आर्सेनिक की अशुद्धि है तो फेरिक हाइड्रोक्साइड द्वारा उसको अवशोषित कर लिया जाता है और हमें शुद्ध सल्फर डाइऑक्साइड गैस मिलता है। समझ में आ गया? अब उसके बाद में हम इस गैस को कहां भेजेंगे? इस गैस को अब हम भेजेंगे परीक्षण कक्ष में। ये कौन सा कक्ष है? ये हमारा परीक्षण कक्ष, परीक्षण कक्ष है।
यहाँ एक हॉल रहता है, छिद्र रहता है, इसको हम परीक्षण बॉक्स भी बोलते हैं। तो परीक्षण बॉक्स में क्या होता है, जैसे हम इस कक्ष में गैस को लाते हैं तो यहाँ से हम प्रकाश किरण भेजते हैं, है ना, फॉक्स जानते हो ना, जैसे जो बालू वगैरह में जब सूर्य का प्रकाश जब बालू पे पड़ता है तो कैसे चमकने लगता है, सेम इसी प्रकार से जब हम गैस को गुजारेंगे और इसमें हम तीव्र प्रकाश किरण हम इसमें भेजेंगे, यदि उसमें अशुद्धि है, धूल का कण है वगैरह वगैरह, यदि ये सब चीज है तो यहाँ से जलता हुआ जो कक्ष का अंदर है ना, वो हमें जलता हुआ प्रतीत होगा। जलता हुआ मतलब जलना नहीं, जलता हुआ मतलब थोड़ा चमक चमक आएगा, मतलब अंदर से जैसे लाइट जलते रहते हैं तो उजाला आता है ना, वैसे हमको अंदर से उजाला उजाला हमको लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि यदि उसमें धूल का कण है और हम प्रकाश किरण भेजेंगे तो यदि उस गैस में धूल के कण है तो प्रकाश किरण जब उस पर पड़ेगा तो वो चमकेगा, तो यहाँ से छिद्र से हमको चमकता हुआ प्रतीत होगा। यदि ऐसा हुआ मतलब हम समझ जाएँगे कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस पूरी तरह से अभी भी शुद्ध नहीं हुआ है। समझ में आ गया? तो हम उसको फिर शुद्ध करेंगे। यदि यहाँ से कोई मतलब चमकता हुआ प्रतीत नहीं होता है, मतलब हम समझ जाएँगे कि हमारा जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस है पूरी तरह से शुद्ध है। That's it. समझ में आ गया? अब यदि शुद्ध है तो हम इसको भेजते हैं इस कक्ष में। एक लोहे का कक्ष होता है जिसको हम बोलते हैं संपर्क कक्ष, जिसका हमने डिस्कस स्टार्टिंग में ही कर दिया था। संपर्क कक्ष कौन सा कक्ष है बच्चों? ये संपर्क कक्ष है। अच्छा बताओ, संपर्क कक्ष में क्या भरा होता है? उत्प्रेरक वेनेडियम पेंटाऑक्साइड। कितने डिग्री पे? 450 डिग्री सेल्सियस पे, है ना। जब हम यहाँ भेजते हैं गैस को तो ये ये क्या होता है, एक बेसिकली एक लोहे का कक्ष होता है और इसमें बहुत सारे अंदर में पाइपें लगी होती हैं जिनसे होकर सल्फर डाइऑक्साइड गैस और ऑक्सीजन ऐसे करके पाइप से होते हुए जाते हैं। जैसे आप देख रहे हो यहाँ से गैस होते हुए इस टाइप का जाएगा और ये अंदर में उत्प्रेरक है वेनेडियम पेंटाऑक्साइड और इसी के माध्यम से सल्फर डाइऑक्साइड गैस का ऑक्सीकरण होता है, जो हमने दूसरा रिएक्शन लिखा था यहाँ। सल्फर डाइऑक्साइड गैस का ऑक्सीकरण होता है और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस में चेंज हो जाता है। हमने ये वाला रिएक्शन लिखा था, उत्प्रेरक हमने लिखा था वेनेडियम पेंटाऑक्साइड, आपको याद है 450 डिग्री सेल्सियस जो हमने इसको लिखा था। समझ में आ गया? ये रिएक्शन होता है इसी कक्ष के अंदर में। अब यहाँ से सल्फर डाइऑक्साइड गैस बना, सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस बना। अब इस सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस को हम भेजेंगे अवशोषक कक्ष में। ये कौन सा कक्ष है बच्चों? ये है अवशोषक कक्ष। अब यहाँ से क्या गिराते हैं? यहाँ से भी हम गिराते हैं concentration H two S O four, मतलब सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल। इस कक्ष का मैं यहाँ नाम लिख दे रहा हूं, अवशोषक कक्ष।
समझ में आ गया? ये हो गया हमारा अवशोषक कक्ष। अब यहाँ से जब हम सल्फर डाइऑक्साइड गैस को जब हम इस कक्ष में ले जाते हैं और ऊपर से सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल गिराते हैं तो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल द्वारा जो सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस है वो अवशोषित कर लिया जाता है, फिर बनता है ओलियम। जो हमने तीसरा वाला रिएक्शन लिखा था, आप लोगों को याद है, यहाँ से क्या बना था, sulphur trioxide gas H two S O four से फिर क्या बना था, ओलियम बना था, H two S two O seven, आप लोगों को याद होगा, ठीक है। ये ओलियम बना हुआ था और ओलियम में हमने आवश्यकता अनुसार जल मिलाकर हमने उसको उचित सांद्रता का बना लिया था। समझ में आ गया? तो इस प्रकार से है, बड़ा ही इसका सिंपल प्रोसीजर है, कोई खास टफ वाली बात नहीं है, बहुत ही ज्यादा इजी है। एक बार शॉर्ट में देखिए, हमने सल्फर को जलाया, सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनाया, सल्फर डाइऑक्साइड गैस को धूल कक्ष में लिया, जल वाष्प का फुहारा लगाया, धूल का कण नीचे बैठ गया, फिर उसके बाद उसको शीतलक पाइप में ले जाकर उसको ठंडा किया, तो इसमें 100 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा हो गया, तब जाके हमने इसको धोवन कक्ष में लिया, ऊपर से जल गिराया, ठीक है, तो उसमें बचे हुए धूल का कण इससे हट गया। फिर उसके बाद इसको हमने शुष्क कक्ष में लिया। यदि सल्फर डाइऑक्साइड गैस में जल की अशुद्धि है, मतलब उसमें जल है, उसमें नमीपन है, तो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल द्वारा सोख लिया गया। तत्पश्चात हमने उसको आर्सेनिक शोधक में गुजारा। आर्सेनिक शोधक में फेरिक हाइड्रोक्साइड बचा रहता है, यदि गैस में आर्सेनिक की शुद्धि है तो इसके द्वारा सोख लिया जाता है। तत्पश्चात इसको परीक्षण कक्ष में भेजते हैं, यदि और इसमें प्रकाश किरण भेजते हैं, यदि उसमें धूल का कण है तो चमकने लगता है, यदि नहीं है तो नहीं चमक, नहीं चमकने लगता है, मतलब नहीं चमकता है। तत्पश्चात, तत्पश्चात इसे हम संपर्क कक्ष में भेजते हैं जहां उत्प्रेरक रखा होता है, यहीं इसका ऑक्सीकरण होता है और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस में चेंज हो जाता है। फिर सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस को हम अवशोषक कक्ष में भेजते हैं और ऊपर से हम सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल गिराते हैं तो ओलियम बनता है। ओलियम में हम आवश्यकता अनुसार जल मिलाकर उसे उचित सांद्रता का हम क्या बना लेते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल बना लेते हैं। ये हो गया इसका डायग्राम, समझ में आ गया। चलिए अब इसमें एक चीज और बता दे रहा हूं, पहले डायग्राम नोट कीजिए अच्छे से। अच्छा, लास्ट में जो एक रिएक्शन था, जो सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस है, यहाँ हमने एच टू एस ओ फोर लिया, ठीक है, फिर बना ओलियम, ठीक, फिर हमने ओलियम में उचित सांद्रता का हमने जल मिलाया, सॉरी ओलियम में हमने आवश्यकता अनुसार जल मिलाया और फिर क्या बनाया, उचित सांद्रता वाला हमने sulphuric acid बनाया। यहाँ यदि हम डायरेक्टली, यहाँ हम डायरेक्टली जल मिला देते तो, यदि सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस में हम डायरेक्टली जल मिला देते तो भी वो H two S O four बन जाता। मैं इस रिएक्शन की बात कर रहा हूं, तो भी वो बन जाता, H two S O four बनता कि नहीं बनता, बनता। लेकिन सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस को डायरेक्टली जल में अवशोषित करना ठीक नहीं है, क्योंकि इससे जो इससे जो सल्फ्यूरिक अम्ल बनेगा वो सांद्र नहीं बनेगा।
क्या बनेगा? तनु बनेगा। तो इसलिए इसको डायरेक्टली जल में अवशोषित करना ठीक नहीं है, इसलिए इसको जल में अवशोषित ना करा के इसको हम सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से अवशोषित कराते हैं और पहले ओलियम बनाते हैं, और ओलियम में हम फिर आवश्यकता अनुसार जल मिलाते हैं और इसको हमको जितने सांद्रता का सल्फ्यूरिक अम्ल चाहिए हम उतने सांद्रता का बना लेते हैं। तो इसलिए यदि आप लोगों के मन में डाउट होगा कि सल्फ्यूरिक अम्ल की जगह में हम जल क्यों नहीं लेते, तो इसका रीजन यही है। समझ में आ गया? सो ये हो गया बच्चों आज का हमारा टॉपिक सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि। फिर भी यदि आप लोगों के माइंड में कुछ डाउट है, कुछ क्वेश्चंस है, तो आप उसको जरूर पूछिए, हम उसको यहाँ से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। So have a good day, best of luck, thank you.